हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert Tutorial Hindi पर। अब यहाँ पर इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कक्षा 10 यानी कि क्लास टेंथ अर्थशास्त्र के दूसरे अध्याय। कौन से अध्याय? भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक अध्याय से जुड़े हुए महत्वपूर्ण MCQ. और कितने MCQ हम डिस्कस करेंगे? करीब 40 MCQ डिस्कस करेंगे। तो इस अध्याय के ऊपर हमने पहले एक्सप्लेनेशन का वीडियो बना दिया है, पूरा चैप्टर समझा दिया है। एक वीडियो बनाया है जिसमें हमने क्या किया है, 30 से 40 महत्वपूर्ण MCQ डिस्कस किए हैं। तो उस वीडियो को साथ में एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो को भी देख लीजिए, पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। और बहुत ही जल्दी आपका short answer long answer question का भी वीडियो आ रहा है। साथ में आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस चैप्टर के नोट्स भी ले सकते हैं, इस चैप्टर के और भी चैप्टर्स के नोट्स ले सकते हैं। कुछ चैप्टर्स हैं जो कि नहीं बने हैं। तो क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं और सभी MCQ को पढ़ लेते हैं। 40 करीब MCQ हम डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन यहां पर क्या कहा जा रहा है कि भाई देखिए, आर्थिक प्रति, प्रगति विधियों यानी कि आर्थिक जितने भी आपके एक्टिविटीज हैं उनको महत्वपूर्ण मापदंडों के आधार पर जिन विभिन्न समूहों में वर्गीकृत किया जाता है उन समूहों को क्या हम कहते हैं। मतलब कि भारत में या फिर दुनिया के किसी भी देश में जितनी भी आर्थिक गतिविधि होती है उनके आर्थिक गतिविधि को अलग-अलग मापदंड के आधार पर हम क्या करते हैं, अलग-अलग समूह बना देते हैं। इन आर्थिक गतिविधियों को हम क्या कहते हैं, इन समूहों को क्या कहते हैं, तो इनको हम कहते हैं क्षेत्रक। यानी क्या, क्या कहा जाता है कि भैया देखिए अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। क्षेत्रक का उदाहरण प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीयक क्षेत्रक, तृतीय क्षेत्रक। क्या हो गया, यानी कि हमने कुछ आधार लिया, उस आधार पर हमने क्या किया, जितनी भी आपकी आर्थिक क्रियाएं थी उनको क्या किया, अलग-अलग वर्गीकरण में हमने बांट दिया। क्षेत्रक हो गए, यानी कि अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक। क्षेत्रक ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन यहां पर कहता है कि भाई निम्नलिखित में से किस आधार पर क्षेत्रकों का सार्वजनिक और निजी क्षेत्रकों में वर्गीकरण किया जाता है। यानी कि हमने क्या किया, पूरी अर्थव्यवस्था थी उसको सार्वजनिक और निजी क्षेत्रकों में बांटा, लेकिन हमने ये किस आधार पर बांटा ये आपसे पूछा जा रहा है। क्या रोजगार की परिस्थितियों को देखकर हमने बांटा? नहीं। क्या हमने आर्थिक क्रिया की प्रकृति को देखकर बांटा? उम्हूं, उम्हूं। उद्यम के स्वामित्व को देखकर बांटा? जी हां, उद्यम के स्वामित्व के आधार पर हम क्या करते हैं, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रक में बांटते हैं। सार्वजनिक का मतलब क्या? मतलब कि सरकार उस मालिक है आर्थिक क्रिया की, जैसे कोई कंपनी है, सरकार मालिक है तो हम कहेंगे कि वो सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है। निजी क्षेत्र का मतलब क्या? मतलब कोई व्यक्ति या फिर लोगों का समूह उसका मालिक है। और यह हो गया हमारा किस आधार पर? उद्यम के स्वामित्व के आधार पर।
अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर रोजगार परिस्थितियों पर हम कैसे बांटते हैं, यहाँ पर हम संगठित और असंगठित में बांटते हैं। आर्थिक क्रिया के आधार पर प्रथम, द्वितीय और तृतीय हमारा हो जाता है। किसी उद्यम में काम कर रहे मजदूरों की संख्या के आधार पर हम क्या करते हैं, लघु उद्योग, मध्यम उद्योग, बड़े उद्योग, इस तरीके से हम बांटते हैं। ये सारे आपके तरीके हैं वर्गीकरण के, यानी कि इसमें उद्यम के स्वामित्व के आधार पर सार्वजनिक और निजी हो जाएगा, ठीक है, बाकी सारे अलग-अलग आपके हो जाएँगे। अगला क्या है यहाँ पर, वे उद्यम अथवा कार्य क्षेत्र जिनमें नियमित रोजगार अवधि होती है, सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं, जहाँ नियम और विनियम का पालन किया जाता है। ये किस प्रकार के क्षेत्रक हैं, कौन से क्षेत्रक हैं भैया, जहाँ पर नियम भी फॉलो हो रहा है, लोगों को वेतन भी अच्छा मिल रहा है, सुविधा भी अच्छा मिल रहा है, जहाँ पर नियम रोजगार की अवधि भी अच्छी है, सरकार द्वारा तय है, तो वो क्या हो जाएगा, संगठित क्षेत्रक हो जाएगा। और हमने अभी तुरंत देखा कि काम करने की स्थिति के आधार पर हम क्या करते हैं, दो प्रकार के हिस्सों में बांटते हैं, संगठित और असंगठित। संगठित क्या होता है, सरकार के नियम लागू होते हैं। असंगठित में क्या होता है, सरकार के नियम नहीं चलते हैं, वहाँ पर काम करने की स्थिति अच्छी नहीं होती है, ठीक है। अगला प्रश्न, असंगठित क्षेत्रकों के सदस्य कौन हैं, यानी कि इनमें से कौन सा काम है या फिर कौन सा रोजगार है या फिर कौन से लोग हैं जो कि असंगठित क्षेत्रक में आएँगे। क्या भूमिहीन कृषि श्रमिक आपके असंगठित में आते हैं? जी हां। कैसे? क्योंकि उनके काम करने की कोई एक फिक्स टाइम नहीं होता है, उनका जो कंडीशन होता है काम करने की कार्य स्थिति होती है वो अच्छी नहीं होती है, साथ में उनको वेतन भी अच्छा नहीं दिया जाता है, साथ में छोटे और सीमांत किसान की भी यही स्थिति है, साथ में जो फसल बटाईदार होते हैं, कारीगर होते हैं, इनकी भी यही स्थिति है। तो क्या हुआ, असंगठित क्षेत्र में सभी आ गए और ये हमारा डी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कहता है, यह कहता है कि भाई किसी विशेष वर्ग में प्रत्येक क्षेत्र के द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य का जोड़ क्या कहलाता है। यानी कि किसी वर्ष में किसी क्षेत्र में, क्षेत्र कहने का मतलब जैसे हमारा भारत देश हो गया, अब भारत देश में जितनी भी अंतिम वस्तुओं का उत्पादन हुआ, इनको अगर हम जोड़ दें, इनके मूल्य को जोड़ दें, हमें क्या प्राप्त होता है, हमें क्या प्राप्त होगा, हमें प्राप्त होगा सकल घरेलू उत्पाद। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम जीडीपी भी कहते हैं। क्या कहते हैं, जीडीपी भी कहते हैं, ठीक है। जीडीपी क्या हो गया, सकल घरेलू उत्पाद हो गया। मतलब कि हमारे देश में जितने भी फाइनल प्रोडक्ट बने, यानी अंतिम वस्तुएँ बनी, अंतिम उत्पाद बना, उनके मूल्य का योग, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है हमारे सामने, अगला प्रश्न कहता है कि भाई भारत में सकल घरेलू उत्पाद के लिए आंकड़ों को एकत्रित करने का दायित्व किस पर है।
यानी सकल घरेलू उत्पाद कितना हुआ, इसको जोड़ने का, इसको निकालने का काम कौन करता है? क्या योजना आयोग करता है क्या? नहीं। क्या केंद्र सतर्कता आयोग करता है? नहीं। केंद्र सरकार के मंत्रालय करते हैं क्या? या फिर सांख्यिकी संगठन करता है? तो भाई बात करें तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर होगा केंद्र सरकार के मंत्रालय। अगला प्रश्न क्या कहता है कि भाई कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार देता है? कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक रोजगार देता है? तो भैया हमारा जो प्राथमिक क्षेत्रक है ना, ये सबसे अधिक रोजगार देता है। और प्राथमिक क्षेत्रक में आता क्या है? कृषि आता है, या फिर खनन आता है, या फिर इसी तरीके के और भी काम आते हैं। प्राथमिक में भी अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा रोजगार कौन देता है? सबसे ज्यादा रोजगार दिया जाता है कृषि के द्वारा। कितना? इंडिया, भारत की आधी से ज्यादा आबादी कृषि में कार्यरत है, कृषि के ऊपर निर्भर है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है वह स्थिति जिसमें श्रमिक काम तो करता है परंतु वे पूर्णतया रोजगार में नहीं लगे होते, अर्थात श्रमिकों को उनके सामर्थ्य से कम काम दिया जा रहा है। मतलब क्या है? मतलब है कि जहां पर चार लोग काम करके काम को निपटा सकते हैं, वहां पर छह लोग काम कर रहे हैं। यानी कि अगर दो लोगों को काम से हटा दिया जाए तो उत्पादन पर फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस प्रकार की स्थिति में इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम क्या कहते हैं? अल्प बेरोजगारी कहते हैं, या फिर प्रच्छन्न बेरोजगारी भी कहते हैं। ठीक है, यानी बेरोजगारी क्या है? छुपी हुई है, वहां पर लोगों की जरूरत नहीं है फिर भी लोग वहां पर जबरदस्ती काम कर रहे हैं। अब यहां पर आगे देखते हैं, वे क्षेत्र जो सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं होते हैं, ये छोटी-छोटी और बिक्री इकाइयों को अधिकांशतः सरकारी नियंत्रण से ये बाहर होते हैं। इस क्षेत्र के नियम होते हैं परंतु उनका अनुपालन नहीं होता है। तो ये किसको क्या कहा जाता है? क्या हो जाएगा ये? यानी कि एक ऐसा व्यवस्था, एक ऐसा कार्य क्षेत्र जहां पर सरकार ने नियम बनाया है कि भाई आठ घंटे काम करना है, लेकिन वहां पर लोगों से काम करवाया जा रहा है बारह घंटे। सरकार ने बोला वेतन बीस हजार दीजिए, वेतन दिया जा रहा है दस हजार रुपया। तो क्या है ये? एक तरीके से क्या हो गया? असंगठित क्षेत्र हो गया। यानी कि लोगों को अच्छा काम करने की स्थिति, कार्य स्थिति नहीं मिल रही है। ये क्या हो गया? असंगठित क्षेत्र। संगठित और असंगठित में यही फर्क होता है, आपको पता है। संगठित मतलब एक तरीके से सरकार के सारे नियम कानून लागू होंगे, असंगठित में लागू नहीं होंगे। यहां पर अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है वह परिस्थिति जिसमें जिसमें एक प्रक्रिया में आवश्यकता से अधिक श्रमिक काम कर रहे होते हैं, इसमें प्रत्येक व्यक्ति कुछ काम कर रहा है परंतु किसी को भी पूर्ण रोजगार प्राप्त नहीं है, उसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है भैया? देखो, इसे प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाएगा। अब यह प्रच्छन्न और अल्प दे दिया गया है, दोनों में से कोई एक ही रहेगा क्योंकि दोनों लगभग एक ही चीज है, एक ही चीज का अलग-अलग मतलब है।
मतलब मतलब क्या है? मतलब चार लोगों की ज़रूरत थी, ज़बरदस्ती हमने छह लोग, छह लोगों को नौकरी दे दी। अगर दो लोगों को हटा भी दिया जाए तो हमारा उत्पादन पर फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये क्या हो गया? हमारा प्रच्छन्न बेरोजगारी हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? यहां पर अगला प्रश्न कहता है कि भाई वह क्षेत्रक जिस पर सरकार का स्वामित्व, नियंत्रण और प्रबंधन होता है, यानी सरकार उसका मालिक है, उसको मैनेज कर रहा है, उसके सारे डिसीज़न ले रहा है, तो वो क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? यह हो जाएगा सार्वजनिक क्षेत्रक। यानी कि मालिकाना हक के हर स्तर पर हमने बात किया कि भाई सार्वजनिक मतलब सरकार मालिक है, यानी कि सरकार जो है वो सारा काम देखेगी, और निजी क्षेत्र में कौन होगा? कोई व्यक्ति होगा या फिर लोगों का समूह होगा जो कि मालिक होगा। सार्वजनिक क्षेत्रक हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है वह क्षेत्रक जिसमें परिस्थिति परिसंपत्तियों पर स्वामित्व, नियंत्रण, प्रबंधन की ज़िम्मेदारी एकल व्यक्ति या कंपनी के हाथों में होती है। भैया या तो एक आदमी मालिक है या फिर लोगों का समूह मालिक है, कोई कंपनी मालिक है, और वो लोग सारी चीजों का डिसीजन ले रहे हैं, सारा चीज मैनेज कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा निजी क्षेत्रक। निजी क्षेत्रक हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? यह प्रश्न कहता है वे गतिविधियाँ जो कि मनुष्य के प्राकृतिक पर्यावरण से जुड़ी हैं, जैसे शिकार, मत्स्य पालन, पशुपालन, कृषि, वनोत्पाद, खनिज, ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं? अब जरा सा सोचिए, ये किसके अंतर्गत आएँगे? आसानी से आप कह सकते हैं कि भाई ये क्या हैं? ये सारे प्राथमिक क्षेत्र के कार्य हैं। यानी कि आप अगर शिकार कर रहे हैं, मछली पालन कर रहे हैं, पशुपालन, कृषि, वनोत्पाद, खनिज उत्पादन कर रहे हैं, आप खनन कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया? प्राथमिक क्षेत्र के ये सारे कार्य हो गए। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि भाई वे गतिविधियाँ जिनके अंतर्गत प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के द्वारा अन्य रूपों जैसे उद्योग, विनिर्माण कार्य, विद्युत आदि क्षेत्र के, के रूप में बदला जाता है, ये किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो ये उत्तर आसान है। क्या उत्तर होगा भाई? द्वितीयक क्षेत्रक होगा। यानी कि हमने क्या किया, प्राथमिक क्षेत्रक के जो उत्पाद थे उनको लिया, उनको हमने फैक्ट्री में डाला और हमने क्या किया, प्रोसेस करके नया चीज बना दिया। तो हमने क्या किया, हमने द्वितीयक क्षेत्र का काम किया। इसमें क्या होता है, विनिर्माण आता है या फिर उत्पादन आता है। ठीक है, तो यह हो गया प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है वे गतिविधियाँ जिसमें सभी सेवाएँ वाले व्यवसाय सम्मिलित हैं, परिवहन, संचार, व्यापार, स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रबंधन, ऐसी गतिविधियाँ किस क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं? आसानी से आप कह सकते हैं कि भाई तृतीय क्षेत्र, सॉरी, तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। यानी कि प्राथमिक क्या हुआ, हमने प्रकृति से मिलने वाली चीजों का उत्पादन किया। द्वितीय में क्या हुआ, हमने प्र, हमें प्राथमिक क्षेत्र से जो चीजें मिली उसको हमने प्रोसेस करके क्या बना दिया, एक नया उत्पाद बना दिया। तृतीयक में हमने क्या किया, कोई चीज हम उत्पादन नहीं कर रहे हैं, हम बल्कि लोगों को सेवा दे रहे हैं, लोगों को शिक्षा, रोजगार या फिर उनको स्वास्थ्य सुविधा या फिर और भी तरीके से परिवहन, और भी तरीके से हम क्या कर रहे हैं, सेवा प्रदान कर रहे हैं। यानी कि प्रथम और द्वितीय क्षेत्र के लोगों को समर्थन दे रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न क्या हुआ, अगला प्रश्न कहता है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष में लागू हुआ था? तो यह 2005 में लागू हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे प्रसन्न रोजगार के नाम से भी जाना जाता है? तो इसे हम अल्प रोजगार, अब देखिए यहां पर रोजगार लिखा हुआ है, रोजगार बेरोजगारी एक तरीके से एक ही चीज हो गया, क्योंकि देखिए अगर कहीं पर हम कहते हैं कि भाई किसी को काम मिला है और वो अपने कैपेसिटी का 50% काम कर रहा है तो वो क्या हो गया, अल्प रोजगार हो गया। 50% कैपेसिटी पर काम कर रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया, 50% उसका कैपेसिटी क्या हो रहा है, वेस्ट हो रहा है, बेकार जा रहा है। तो ये हिस्सा रोजगार, ये हिस्सा बेरोजगारी, तो दोनों एक ही चीज मतलब है, दोनों का एक ही मतलब हो जाता है। जीडीपी क्या है? जीडीपी को हम हिंदी में किस नाम से जानते हैं? भाई सकल घरेलू उत्पाद। जीडीपी क्या होता है अभी तुरंत थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया था। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि भाई आर्थिक गतिविधियों को किन क्षेत्रों में वर्गीकृत किया जाता है, यानी आर्थिक गतिविधियों को कैसे हम वर्गीकरण कर सकते हैं। अब ऊपर हमने कई सारे तरीके के वर्गीकरण देखे थे, तो ऑप्शन में जो भी हमें सही मिलेगा उसको हम टिक करेंगे। एक क्षेत्रों में वर्गीकरण कर सकते हैं संगठित, क्या यह सही है? नहीं, यह सही नहीं है। दो क्षेत्रों में वर्गीकरण कर सकते हैं, निजी क्षेत्रक, संगठित क्षेत्रक, ऐसा है क्या? नहीं। अगर हम देखें स्वामित्व के आधार पर तो होता है निजी और सार्वजनिक, लेकिन यहां सार्वजनिक नहीं है, तो यह भी गलत हो गया ऑप्शन। अगला तीन, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, क्या यह सही है? जी हां, बिल्कुल सही है। हम लोग कार्य के अलग-अलग आधार पर हम क्या कर सकते हैं, विभाजन कर सकते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, यह हमारा सही हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है भाई निजी क्षेत्र का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? निजी क्षेत्र की जितनी परिसंपत्तियां होती हैं उनका मुख्य उद्देश्य क्या है? उनका मुख्य उद्देश्य है, क्या वो लोक कल्याण करना चाहती हैं? नहीं, वो ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाना चाहती हैं। सी ऑप्शन, अधिक से अधिक लाभ अर्जित करना निजी क्षेत्र का मुख्य उद्देश्य होता है। ठीक है, अगला क्या है? अगला प्रश्न है सार्वजनिक क्षेत्र का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? सार्वजनिक क्षेत्र का क्या वो व्यापार करके धन कमाना चाहती हैं? जी नहीं, धन कम नहीं कमाना चाहती हैं। अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहती हैं क्या? नहीं, वो क्या करना चाहती हैं? जन सुविधा मुहैया करना चाहती हैं, साथ में लोक कल्याण करना चाहती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? भारत में सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर वाले दो राज्य कौन से हैं? बिहार, बंगाल, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, मणिपुर। इसमें बहुत सारे बच्चे जो होंगे वो बिहार और बंगाल को टिक कर देंगे, लेकिन वो सही आंसर नहीं है। सही आंसर क्या है? मध्य प्रदेश और उड़ीसा। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर है, उसके बाद कौन है? उड़ीसा, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि भाई भारत में लगभग कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार छोटे और सीमांत किसानों की श्रेणी में आते हैं? तो भाई 80 प्रतिशत जो ग्रामीण परिवार हैं वो छोटे और सीमांत किसानों की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न, भारत में विद्यालय जाने की आयु वर्ग में लगभग कितने बच्चे हैं? तो लगभग 20 करोड़ बच्चे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न कि भाई मनरेगा 2005 के अंतर्गत उन सभी लोगों को जो काम करने में सक्षम है और जिन्हें काम करने की जरूरत है, सरकार द्वारा वर्ष में कितने दिन की रोजगार की गारंटी दी गई है? मनरेगा में कितना दिन का गारंटी है? तो भैया 100 दिन का गारंटी है, 100 दिन का, कि भाई 100 दिन आपको सरकार क्या करेगी? काम प्रोवाइड करेगी, ठीक है। अगला क्या है? जब प्राकृतिक संसाधनों का शोषण करके वस्तुएँ उत्पादित की जाती हैं तो वह खाली स्थान क्षेत्र की गतिविधि होती है। यानी हम क्या कर रहे हैं? प्राकृतिक संसाधन को ले रहे हैं, उसका शोषण करके हम क्या कर रहे हैं? हम बना रहे हैं वस्तुएँ। तो ये क्या हो गई? प्राथमिक क्षेत्र का। कैसे? हमने लिया, खनन किया, तो खनन क्या हो गया? एक तरीके से प्राकृतिक संसाधन है, उसमें से हम निकाल रहे हैं कुछ उत्पाद। क्या हम खनिज निकाल रहे हैं? तो ये क्या हो गया? खनन क्या होता है? एक प्रकार का प्राथमिक क्षेत्र का कार्य होता है। अगला प्रश्न, खाली स्थान क्षेत्र की गतिविधियों के अंतर्गत प्राथमिक उत्पादों को विनिर्माण प्रणाली के जरिए अन्य रूपों में परिवर्तित किया जाता है। यह तो चीज हमने पहले ही बताया था कि भाई प्राथमिक क्षेत्र के उत्पाद लेंगे, उसको हम विनिर्माण करेंगे यानी फैक्ट्री में डालेंगे और हम नया उत्पाद बनाएँगे, तो यह क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा द्वितीयक क्षेत्रक का उदाहरण। अगला प्रश्न कि भाई कौन सा क्षेत्रक भारत में सबसे अधिक रोजगार देने वाला है? प्राथमिक क्षेत्रक, जिसमें क्या? कृषि, ठीक है। अगला प्रश्न, मनरेगा क्या है? मनरेगा का फुल फॉर्म, मनरेगा का फुल फॉर्म होता है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, ठीक है। अगला प्रश्न भाई, अगला प्रश्न क्या कहता है? निम्नलिखित में से किस आधार पर क्षेत्रकों को सार्वजनिक और निजी क्षेत्रकों में वर्गीकृत किया जाता है? तो वो क्या होता है? परिसंपत्तियों का स्वामित्व के आधार पर, यानी जो फैक्ट्री है या फिर कोई कारखाना है उसका मालिक कौन है, कोई सरकार है या फिर कोई आदमी है, ठीक है। अगला प्रश्न कि भाई निम्नलिखित में से किसे प्रच्छन्न बेरोजगारी के रूप में जाना जाता है? भाई अल्प बेरोजगारी, यानी कि पूरा काम नहीं मिला है। सहारा एयरलाइंस और रिलायंस उदाहरण है किस क्षेत्र के? ये निजी क्षेत्र के उदाहरण है, क्योंकि रिलायंस का मालिक कौन है? सरकार नहीं है, कुछ लोग मालिक हैं और वो लोग क्या करना चाहते हैं? फायदा कमाना चाहते हैं। और बिल्कुल वही बात सहारा एयरलाइंस के साथ भी है।
अगला क्या प्रश्न है? अगला प्रश्न है, यह किसी देश के भीतर किसी विशेष वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य है। कौन है भैया? तो भाई सकल घरेलू उत्पाद है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है? रेलवे खाली स्थान का उदाहरण है। रेलवे किसका उदाहरण है भाई? सार्वजनिक क्षेत्र का। मालिक कौन है? सरकार है। ठीक है, अगला क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम टिस्को जैसी कंपनियों पर लागू नहीं होता? भैया टिस्को पर क्या लागू नहीं होगा? टिस्को क्या है? एक प्रकार की निजी क्षेत्र कंपनी है। टिस्को निजी क्षेत्र कंपनी है तो क्या उस पर न्यूनतम मजदूरी अधिनियम लागू नहीं होगा? होगा, क्योंकि भाई प्राइवेट है तो इसका ही थोड़े मतलब है कि भाई उसको सैलरी अच्छा नहीं देना है, सैलरी तो अच्छा देना है। रोजगार ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम ये लागू होगा क्या? ना, ये कैसे लागू होगा? ये तो भाई ग्रामीण में रोजगार गांव में देना है ना, तो यहां पर यह चीज लागू नहीं होगा। फैक्ट्री अधिनियम लागू होगा, ग्रेचुइटी अधिनियम भी लागू होगा। निजी क्षेत्रों की परिसंपत्तियों का क्या उद्देश्य होता है? भाई इनका होता है लाभ कमाना। अगला प्रश्न, अल्प रोजगार एक स्थिति है जहां लोगों को उनके क्षमता से कम काम दिया जाता है या फिर वो कम काम करते हैं। यानी कोई व्यक्ति अगर दिन में 100 ईंट बना सकता है तो वो क्या कर रहा है? दिन में 50 ईंट बना रहा है। मतलब ऐसा नहीं कि वो जानबूझकर नहीं बना रहा है, ऐसी स्थिति है। जैसे अगर कोई फैक्ट्री है, वो क्या कर सकती है? फैक्ट्री का पूरा माने कैपेसिटी है कि वो दिन भर में हजार ईंट बनाए, यानी एक दिन में हजार ईंट बनाए, तो हजार ईंट बनाने के लिए दस लोग काफी हैं, लेकिन फैक्ट्री में काम में रख लिया गया बीस आदमियों को। अब बीस आदमी मिलकर बना रहे हैं एक हजार ईंट। अगर बीस के जगह पर अगर दस भी होते तो क्या होता? एक हजार ईंट ही बनता। तो क्या हो गया ये? यहां पर क्या हो रहा है? प्रच्छन्न बेरोजगारी हो रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न, क्या होता यदि नरेगा के अंतर्गत सरकार सौ दिनों का रोजगार प्रदान करने में असफल रहती है? सरकार अगर सौ दिन का रोजगार नहीं देने पाएगा तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। सरकार बोलेगी कि भैया लीजिए भत्ता, सॉरी हम नौकरी नहीं देने पाए, काम नहीं देने पाए, सौ भत्ता ले लीजिए और घर बैठिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? तो भैया अगला प्रश्न नहीं है, चैप्टर हो गया खत्म, यहां पर यह अध्याय खत्म। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ, अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।